आपका target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक नौकरी समाचार 25 मार्च। UPPCS-J मुख्य परीक्षा आवेदन शुरू। सीपीओ SSC CPO 15760 शारीरिक परीक्षा में सफल और आगे की परीक्षा मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाला, छात्र शिक्षा मंत्री से मिले। सैंतीस हज़ार होमगार्ड की भर्ती, आकाशा में एक हज़ार लोगों की होगी भर्ती। अन्य शैक्षिक महत्वपूर्ण खबरें, इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल डिटेल से जानेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। सबसे पहली महत्वपूर्ण खबर है वो है UPPCS-J को लेकर के। UPPCS-J की जो आवेदन प्रक्रिया है मुख्य परीक्षा की वह शुरू हो गई है। पीसीएसजे मुख्य परीक्षा के आवेदन पंद्रह तक आप कर सकते हैं। सोलह मार्च से जारी हो गया था और प्री परीक्षा परिणाम और इकतीस सौ पैंतालीस अभ्यर्थी सफल हुए थे। उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन यानी पीसीएसजे की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम 2022 का परिणाम जारी होने के सप्ताह भर के बाद ही मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन मांग लिए गए हैं। आवेदन की प्रक्रिया उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर 25 मार्च यानी आज से कर सकते हैं। पंद्रह पंद्रह अप्रैल तक आप लोग ऑफलाइन जमा करना होगा और वेबसाइट पर आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। यह प्रक्रिया तेईस चौबीस पच्चीस को प्रयागराज और लखनऊ में मुख्य परीक्षा कराई जाएगी। इसकी प्रस्तावित है तेईस चौबीस पच्चीस को आप लोगों की मुख्य परीक्षा इसकी कराई जाएगी। और यूपीपीसीएस यूपीपीएससी ने 16 मार्च को प्री परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया, जिसमें से इकतीस सौ इकतीस सौ पैंतालीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं। और इसमें दो पालियों में प्रारंभिक परीक्षा बारह फरवरी को हुई थी, इसमें दो पालियों में उनहत्तर हज़ार पाँच सौ पैंसठ के सापेक्ष पचास हज़ार आठ सौ सैंतीस अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी। तो फिलहाल ये जो पीसीएसजे की मुख्य परीक्षा का आवेदन मांग लिए हैं, आप लोग फटाफट से फॉर्म भर दीजिए। अगली महत्वपूर्ण सूचना है एस एसआई भर्ती के शारीरिक शारीरिक परीक्षण में पंद्रह सौ चार पंद्रह हज़ार सात सौ चालीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं। दिल्ली पुलिस और अर्धसैनिक बलों में सब इंस्पेक्टर 2022 के भर्ती के शारीरिक परीक्षा कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को परिणाम जारी कर दिया, जिसमें पाँच पंद्रह हज़ार सात सौ चालीस अभ्यर्थी सफल हुए। ये अभ्यर्थी अब द्वितीय परीक्षा में शामिल होंगे। ये तैंतालीस सौ पदों पर भर्ती हो रही है और सब इंस्पेक्टर के पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा में नौ से ग्यारह नवंबर तक परीक्षा कराई गई थी। इसका परिणाम सत्ताईस दिसंबर को जारी किया गया था और इसमें अड़सठ हज़ार तीन सौ चौंसठ अभ्यर्थी सफल हुए थे। अभ्यर्थियों की शारीरिक परीक्षा के लिए तीस जनवरी से दस फरवरी तक बुलाया गया।
केंद्रीय रिजर्व बल सीआरपीएफ की निगरानी में यह परीक्षा, इसमें बत्तीस हज़ार छः सौ सोलह अभ्यर्थी जो अनुपस्थित रहे, बीस हज़ार अभ्यर्थी इसमें फेल हो गए। वहीं तीन महिला अभ्यर्थी अस्थायी रूप से अनफिट हो रही हैं। इस तरह पंद्रह हज़ार सात सौ चालीस अभ्यर्थी इसमें सफल हुए हैं। सफल अभ्यर्थियों में चौदह हज़ार छः सौ अस्सी, छः सौ अट्ठाईस पुरुष हैं और एक हज़ार एक सौ बारह महिला अभ्यर्थी हैं। तो अभ्यर्थियों को इंग्लिश लैंग्वेज एवं कॉम्प्रिहेंशन की परीक्षा देनी होगी। इसके बाद मेडिकल और फिर अंतिम रूप से चयन होगा। एक इसके बाद एक परीक्षा होगी इंग्लिश कॉन्फ्रेंशन की, वो देनी होगी। उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। इस परीक्षा के जरिए चयनित अभ्यर्थियों को दिल्ली पुलिस और सी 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 ए पी एफ के अंतर्गत अर्धसैनिक बल, अर्धसैनिक बलों में B S F, C I S F, C R P F, I T B P और एस एस बी में तैनाती दी जाती है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है, आप लोग देख लेते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला लगातार जोर शोरों पे चल ही रहा है। आप लोग देख रहे हैं लगातार धरना चल ही रहा है। आरक्षण की विसंगतियों को लेकर के विसंगतियों से छूटे अभ्यर्थियों ने प्रभारी मंत्री से मुलाकात की। परिषदीय विद्यालय में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आरक्षण की विसंगति से छूटे अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को सर्किट हाउस में जिले के प्रभारी मंत्री स्वतंत्र देव, विधायक हर्षवर्धन वाजपेयी और दीपक पटेल से मुलाकात की। आरक्षण विवाद के कारण अटकी नियुक्तियों पर प्रभारी मंत्री ने आश्वासन दिया कि सरकार अभ्यर्थियों के साथ है और मामला कोर्ट में जाने की वजह से लटक गया है, इसकी उचित निर्णय लेकर अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिलाई जाएगी। उन्होंने इस मामले में शिक्षा मंत्री से पर फोन से बात की। उन्होंने अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर या शिक्षक भर्ती में आरक्षण का घोटाला हुआ है, जिसको राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग और हाईकोर्ट और मुख्यमंत्री ने भी माना है। अभ्यर्थियों का कहना है कि बेसिक शिक्षा विभाग की लचर पैरवाई के लचर पैरवी के कारण तेरह मार्च को फैसले में हाईकोर्ट ने सूची को रद्द करते हुए आरक्षण सही करते हुए दोबारा सूची बनाने का आदेश दिया है। प्रभारी मंत्री से मिलने वाले लक्ष्मीकांत, अनूप पटेल, अंकुश चट्टान और राकेश नबीन राज बहादुर आदि अभ्यर्थी रहे मौजूद वहाँ पे। अगली महत्वपूर्ण जान लेते हैं हम लोग, सूचना है वो है सैंतीस हज़ार होमगार्ड को लेकर के। सैंतीस हज़ार होमगार्डों की पद खाली हैं और इसकी भर्ती जल्द ही होगी। कुल जो पद हैं होमगार्ड के वो आप लोग यहाँ देख सकते हैं। होमगार्ड संगठन में नई भर्तियों की दरकार, आधे से ज़्यादा पद, आधे से ज़्यादा पचास के पार। ये कुल पदों जो है होमगार्ड के वो एक लाख अठारह हज़ार चौंतीस हैं, जिसमें से वर्तमान में इक्यासी हज़ार तिहत्तर पद स्वयंसेवक के हैं, जिसमें सैंतीस हज़ार पद अभी भी खाली हैं और इस, इस भर्ती पे, इस पदों पे भर्ती की आशंका जताई जा रही है। वहीं पच्चीस हज़ार को, पच्चीस हज़ार जो होमगार्ड हैं उनको समायोजित, समायोजित भी, समायोजन भी मिलने जा रहा है इस साल।
अगली महत्वपूर्ण सूचना है, आप लोग देख लेते हैं, वो है आकाशा। आकाशा अब एक हज़ार लोगों को भर्ती करेगी। आकाशा एक हज़ार लोगों की भर्ती करेगी। विमानन कंपनी है ये आकाशा एयर। मार्च 2024 तक लगभग एक हज़ार और कर्मचारियों की नियुक्ति करेगी। इसके साथ ही कुल मिलाकर कर्मचारियों की संख्या तीन हज़ार के पार हो जाएगी। आकाशा एयर संस्थापक सीईओ विनय दुबे ने बताया कि कंपनी अपने जो खेड़े और उड़ान मार्ग में लगातार विस्तार कर रही है। लगभग सात महीने पहले उड़ान सेवा शुरू करने वाली आकाशा एयर इस साल के अंत तक अंतर्राष्ट्रीय उड़ान की सभी शुरुआत करने की उसकी योजना है। एक हज़ार कर्मचारी आकाशा में भर्ती होंगे। अगली और अन्य महत्वपूर्ण खबरों में हम लोग देख लेते हैं, वो है सैंतीस सौ निजी कॉलेजों की होगी जांच, दिया आदेश। उच्च उच्च शिक्षा निदेशालय ने गठित की पाँच सदस्यीय सोलह कमेटियाँ, पाँच सदस्यीय सोलह कमेटियाँ गठित की और सोलह राज्य विश्वविद्यालयों से संबद्ध महाविद्यालयों की भी होगी जांच। बता दें आपको, उच्च उच्च शिक्षा निदेशालय में प्रोफेसर ब्रह्मदेव ने सोलह राज्यों विश्वविद्यालयों में संबद्ध प्रदेश भर के सात हज़ार सात तीन सौ बहत्तर स्व वित्त पोषित महाविद्यालयों की जांच के लिए सोलह कमेटियां गठित की हैं। पाँच सदस्यीय कमेटी निजी महाविद्यालयों में नौ बिंदुओं पर जांच करेंगी और करते हुए अपनी रिपोर्ट देंगी। चौबीस को जारी चौबीस मार्च को जारी आदेश में साफ किया गया कि किसी भी महाविद्यालय में जांच के जांच के लिए समिति के तीन सदस्यों का होना अनिवार्य होगा। और असिस्टेंट प्रोफेसर के जो पद तीन पद हैं उनको समाप्त कर दिया गया। असिस्टेंट प्रोफेसर के तीन पदों का चयन निरस्त कर दिया क्योंकि उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, इसलिए प्रतीक्षालय का शिलान्यास भी होगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है, देख लेते हैं यूपी बोर्ड को लेकर के। यूपी बोर्ड में प्रायोगिक परीक्षा में छूटे अभ्यर्थियों को एक और मौका मिलेगा, तो आप लोग इस मौके का लाभ उठाइए और जैसे ही साइट खुले आपको सूचना मिले आप फटाफट अपनी समस्या का समाधान कर लीजिए। कार्यभार ग्रहण न करने के वाले तीन असिस्टेंट प्रोफेसरों के चयन रद्द हो गया, आप लोग को बता ही चुके हैं। और ये है यूपीपीएससी की न्यूज़। आयोग में सीधी भर्तियां चल रही हैं और सीधी भर्ती में सहायक आचार्य कम्युनिटी मेडिसिन के पांच पद खाली रह गए। ये सीधे पद हैं, बारह पद थे इसमें और ये इंटरव्यू के माध्यम से ही ये सीधे पद हैं, सीधे भरी जाए, सीधी भर्ती है, इंटरव्यू के माध्यम से इन पदों को भरा जा रहा है। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण खबरें जो विभिन्न रोजगार समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और सभी आप सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। चैनल पर नए हो तो फिर से मैं आग्रह करूंगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।